बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, welcome to my channel. नाज़रीन, आज मैं आपके साथ 10 ऐसे ज़बरदस्त टिप शेयर करने जा रही हूँ जो डेली लाइफ में आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देने वाले हैं। इन टिप्स से आपकी बहुत सी प्रॉब्लम्स सॉल्व होने वाली हैं और इन टिप्स से आपके बहुत से पैसे भी ज़ाया होने से बच जाएंगे। इन टिप्स से आपका घंटों का काम मिनटों में हो जाएगा। बस आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें और इन टिप्स से फ़ायदा उठाएं। तो चलें शुरू करते हैं अपनी पहली टिप बिना टाइम ज़ाया किए। नाज़रीन, आज मैं आपके साथ शहद टेस्ट करने का बहुत ही यूनिक तरीका शेयर करने जा रही हूँ। ऐसा तरीका आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। ये शहद बिल्कुल असल है, ये हमने मार्केट से नहीं लिया। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने शहद का टेस्ट कैसे करना है। तो इसके लिए हम लेंगे इस तरह का एक पेपर। पेपर आपने ज़्यादा मोटा नहीं लेना। अगर आपके पास टिश्यू पेपर हो तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इस पेपर के दो पीस करेंगे कैंची के साथ। एक पेपर पर हम थोड़ा सा डालेंगे पानी और दूसरे पेपर पर हम थोड़ा सा शहद डालेंगे। सबसे पहले हम आपको पानी वाला पेपर दिखाएंगे। तो ये देखें, पानी वाले पेपर के बैक साइड पर भी पानी चला गया है, मतलब ये कि दूसरी तरफ से भी पेपर गीला हो गया है, जबकि शहद वाला पेपर दूसरी तरफ से बिल्कुल भी गीला नहीं हुआ। इससे ये साबित होता है कि ये शहद असल है। अगर इसमें जरा सी भी मिलावट होती तो पेपर की दूसरी जानिब से आपको पता चल जाना था कि ये असल शहद है या फिर मिलावट वाला। अगर आप भी शहद टेस्ट करना चाहते हैं और मिलावट वाले शहद से बचना चाहते हैं तो इस तरीके से अपना शहद टेस्ट करें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा। आपने अक्सर देखा होगा कि जब हम नॉन स्टिकी पैन में कुछ बनाते हैं तो वो जल जाता है, फिर वो जल्दी साफ नहीं होता। अगर हम इसको स्टील की जाली के साथ साफ करें तो हमारा पैन खराब हो जाएगा, इसलिए हम स्टील की जाली का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। आज मैं आपके साथ ऐसी ज़बरदस्त टिप शेयर करने जा रही हूँ जिससे आपका पैन जितना भी जला हुआ हो वो मिनटों में साफ हो जाएगा। तो इस पैन को साफ करने के लिए हम लेंगे टूथपेस्ट। टूथपेस्ट आप कोई सी भी ले सकते हैं जो आपके घर में मौजूद हो। फिर हम लेंगे एक स्पंज। स्पंज पर हम थोड़ी सी टूथपेस्ट लगाकर इस सारे पैन में पेस्ट को लगाएंगे और फिर थोड़ा सा पानी इसमें डाल देंगे। अब हम इसको 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो हमारे 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको स्पंज के साथ साफ करेंगे। तो ये देखें नाज़रीन, कितनी आसानी से जले हुए पार्ट्स पैन से अलग होना शुरू हो गए हैं।
इस पर बिल्कुल भी हमारी मेहनत नहीं लग रही और ना ही इस पर हमारा ज़्यादा वक्त ज़ाया हो रहा है। तो ये देखें नाजरीन, कितनी आसानी से जले हुए पार्ट्स साफ हो गए हैं। अब मैं आपको इसको धोकर दिखाती हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा नॉन स्टिकी पैन मुकम्मल साफ हो गया है। हमें ना तो इस पर ज़्यादा मेहनत करना पड़ी है और ना ही इस पर हमारे पैसे खर्च हुए हैं, बल्कि इससे हमारा घंटों का काम मिनटों में हो गया है। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा। तो इस टिप को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है हाफ खीरे का पीस। इसको हम ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। आपने इसको बारीक ग्रेट करना है क्योंकि हमें इसका पानी चाहिए। ये ऐसी ज़बरदस्त टिप है जो आपको हंड्रेड परसेंट फ़ायदा देगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने खीरे को ग्रेट कर लिया है। अब हम इसको छलनी में डालकर चम्मच के साथ दबाकर इसका सारा पानी अलग कर लेंगे। तो हमने इसका सारा पानी निकाल लिया है। ये पानी तकरीबन टू टेबल स्पून है। अब हम इस पानी में डालेंगे two tablespoon aloe vera gel. मेरे पास ये मार्केट की एलोवेरा जेल है, इसलिए मैं ये डाल रही हूँ। अगर आपके पास घर की एलोवेरा जेल है तो वो ज़्यादा बेस्ट है। अब हम इसमें ऐड करेंगे coconut oil two tablespoon. Coconut oil skin के लिए बहुत अच्छा होता है। अब हम इसमें डालेंगे विटामिन ई का कैप्सूल। विटामिन ई का कैप्सूल हमारी स्किन के लिए बहुत बेस्ट है। इसको हम थोड़ा सा काट कर इसमें डालेंगे। अब हम इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आपने इसको उस वक्त तक मिक्स करना है जब तक कि ये क्रीम फॉर्म में ना आ जाए। ये ऐसी क्रीम बनकर रेडी होगी जो आपकी स्किन को यंग सॉफ्ट बनाने के साथ साथ ये आपकी स्किन से कील मुहासों के निशान और ब्लैक सर्कल्स को रिमूव कर देगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने इसका इस्तेमाल कैसे करना है। जी तो आपने इसको रात को सोने से पहले अपने फेस, अपने हैंड्स पर लगाना है। सुबह उठकर किसी भी अच्छे साबुन से मुंह धो लें। आपका चेहरा दाग धब्बों से पाक हो जाएगा और इससे आपकी स्किन यंग, सॉफ्ट और गोरी गोरी हो जाएगी। बस हफ्ते में तीन दिन इसको लगाएं, इसका रिजल्ट देखकर आप खुद भी हैरान रह जाएंगे। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा। नाजरीन, जैसा कि आप सबको पता है कि गाजरों का सीजन जा रहा है। हम रोजमर्रा गाजरों का इस्तेमाल बहुत ज्यादा करते हैं क्योंकि ये हमारी सेहत के लिए भी बहुत अच्छी होती हैं। लेकिन जब इनका सीजन चला जाता है फिर ये गाजरें बहुत महंगी मिलती हैं। आज मैं आपको गाजरों को स्टोर करने का ऐसा जबरदस्त तरीका बताऊंगी जिससे आपकी गाजरें तीन माह तक सेव रहेंगी। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर कैरेट्स को धोकर छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये मुकम्मल खुश्क हैं, इनमें जरा सी भी नमी नहीं है। अब हम लेंगे एक जिप लॉक बैग, इसमें हम इन गाजरों को डाल देंगे। बस इन गाजरों को सेव करने के लिए आपने सिर्फ एक बात का ध्यान रखना है कि आपकी गाजरें मुकम्मल खुश्क होनी चाहिए। अगर आपकी गाजरों में जरा सी भी नमी हुई तो आपकी गाजरें ज्यादा देर के लिए स्टोर नहीं होंगी, ये खराब हो जाएंगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने जिप लॉक बैग में गाजर डाल दी हैं। अब हम लेंगे एक बड़े से बाउल में गर्म पानी, उसमें हम इस जिप लॉक बैग को रखेंगे। जिप लॉक बैग को बंद करके नहीं रखना, बल्कि इस तरह से रखना है। बस एक से दो मिनट रखने से आपके जिप लॉक बैग से सारी हवा निकल जाएगी और ये बैग कुछ इस तरह का हो जाएगा। अब आप इसको बंद करके फ्रीजर में रख दें, आपकी गाजरें तीन माह तक खराब नहीं होंगी। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा। आपने अक्सर नोट किया होगा कि जब हम महीने का राशन वगैरह लाते हैं तो दालें वगैरह लाजमी लाते हैं। चने की दाल में बहुत जल्द कीड़े पड़ जाते हैं। आज मैं आपको चने की दाल को सेव करने के बारे में ऐसी ज़बरदस्त टिप बताऊंगी जिससे आपकी दाल छह माह तक कीड़ों से महफूज रहेगी। चने की दाल को महफूज करने के लिए हम लेंगे एक एयर टाइट जार। इसको धोकर आपने मुकम्मल खुश्क कर लेना है। अब हम इसमें डालेंगे साबुत सुर्ख मिर्चें तीन अदद। ये दाल में कीड़े नहीं पड़ने देंगी। फिर हम इसमें डालेंगे चने की दाल। जब भी आपको कोई भी दाल को स्टोर करना हो तो एक बात का आपने लाजमी ध्यान रखना है कि आप जिस कंटेनर या फिर जार में अपनी दाल को स्टोर करने वाले हैं वो मुकम्मल खुश्क हो। अगर हो सके तो उस जार को थोड़ी देर धूप में रख दें, इससे आपकी स्टोर की हुई दाल की उम्र बढ़ जाएगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने एयर टाइट जार में दाल को डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे तीन अदद लौंग। फिर हम इसमें ऐड करेंगे रॉक साल्ट, जिसको हम साबुत नमक भी कहते हैं। साबुत नमक इसमें जाएगा दो छोटे छोटे से पीस। अब हम इस जार को बंद करके शेक करेंगे पाँच सेकंड के लिए, ताकि ये सारी चीजें दाल में मिक्स हो जाएं। अब आप इस जार को जहां पर मर्जी रखें, आपकी दाल छह माह तक कीड़ों से महफूज रहेगी। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा। आपने अक्सर देखा होगा कि हमारा गैस स्टव हमेशा ऑयली ऑयली सा रहता है, बेशक हम इसको जितना मर्जी साफ कर लें। आज मैं आपके साथ ऐसी ज़बरदस्त टिप शेयर करूंगी जो आपको हंड्रेड परसेंट फायदा देगी। तो इसके लिए हम लेंगे टेलकम पाउडर। टेलकम पाउडर आप कोई सा भी ले सकते हैं जो आपके घर में मौजूद हो। अब हम टेलकम पाउडर को अच्छी तरह से गैस स्टव पर स्प्रिंकल करेंगे। गैस स्टव को साफ करने के लिए आप एक्सपायरी टेलकम पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपके गैस स्टव से सारी चिकनाई को अपने अंदर जज्ब कर लेगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने अच्छी तरह से टेलकम पाउडर को गैस स्टव पर स्प्रिंकल कर दिया है। अब हम लेंगे एक सूती कपड़े का पीस, इससे हम गैस स्टव पर अच्छी तरह से रब करेंगे और फिर हम इस पाउडर को साफ कर देंगे। जब आप रात का खाना बनाकर फारिग हो जाएं तो सोने से पहले इस तरह से अपने गैस स्टव पर टेलकम पाउडर को स्प्रिंकल कर दें। तो फिर जब आप सुबह उठें तो किसी भी कपड़े के साथ अपने गैस स्टव को साफ कर लें। आपके गैस स्टव से टैल्कम पाउडर सारा ऑयल अपने अंदर जज्ब कर लेगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने अच्छी तरह से रब कर लिया है और साथ ही हमने इसका सारा पाउडर भी साफ कर दिया है। इससे ना सिर्फ गैस स्टव से ऑयल साफ होगा बल्कि मक्खियां, मच्छर, कॉकरोच और चुंटियां आपके गैस स्टव के पास भी नहीं आएंगी। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा। आपने अक्सर देखा होगा कि इस तरह के झाड़ू को हम ज्यादातर सफाई करने के बाद ऐसे ही रख देते हैं, जिससे इसके तिनके झाड़ की तरह लगने लग जाते हैं। वो फिर देखने में बहुत बुरे लगते हैं। आज मैं आपको एक छोटी सी टिप बताऊंगी जो आपको बहुत ज्यादा फायदा देगी और जिससे आपके झाड़ू के तिनके बिल्कुल भी खराब नहीं होंगे। तो इसके लिए हम लेंगे एक पुरानी चूड़ियां। ऐसी पुरानी चूड़ियों को हम बेकार समझकर फेंक देते हैं, लेकिन आप इस तरीके से इसे यूज में ला सकते हैं। अब हम इन चूड़ियों को झाड़ू पर लगाएंगे। चूड़ियां झाड़ू पर लगाने से झाड़ू बिल्कुल सीधा रहेगा और ख़राब नहीं होगा। मेरे पास ये चूड़ियां थी इसलिए मैं ये इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास कोई मेटल वगैरह की चूड़ियां हैं तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने झाड़ू पर चूड़ियां डाल दी हैं और झाड़ू मुकम्मल सीधा हो गया है। अब आप झाड़ू को जहां पर मर्जी रखें, आपके झाड़ू के तिनके बिल्कुल भी खराब नहीं होंगे। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा।
क्या आपको पता है कि जो हम बाजार से आटा लाते हैं वो मिलावट वाला आटा है? इसमें बहुत ज़्यादा मिलावट की जाती है जो हमारी और हमारे बच्चों की सेहत के लिए ठीक नहीं है। आज मैं आपके साथ ऐसी ज़बरदस्त टिप शेयर करूंगी जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये असल आटा है या फिर मिलावट वाला। यहाँ पर ग्रीन बाउल में मैंने असल गंदम का आटा लिया है और पिंक वाली बाउल में मैंने बाजार का आटा लिया है जो थोड़ा सा वाइट वाइट नजर आ रहा है। अब हम लेंगे लीमू, उसको दरमियान से काट कर हम इसके दो टुकड़े कर लेंगे। अब हम असल वाला आटा लेंगे जो हमने ग्रीन वाले बाउल में डाला है। इसमें हम दो तीन ड्रॉप्स लेमन जूस के डालेंगे।
तो ये देखें, इस पर कोई भी असर नहीं हुआ लेमन जूस का, ये बिल्कुल वैसे का वैसा ही है, आटे में जज्ब हो गया है। अब हम लेंगे पिंक वाले बाउल जिसमें बाजार का मिलावट वाला आटा है, इसमें भी हम लेमन जूस के दो तीन ड्रॉप्स डालेंगे। तो ये देखें, इसमें बबल्स बनना शुरू हो गए हैं, मतलब इसमें पता नहीं किस तरह की मिलावट की गई है जो इस तरह से बबल्स बन रहे हैं। तो ये पहचान है असल आटे की और मिलावट वाले आटे की। असल वाले आटे पर बबल्स बिल्कुल भी नहीं बने, जबकि बाजार वाले आटे पर बबल्स बन गए थे। आप भी अगर बाजार से आटा लाएं तो इस तरीके से लाजमी टेस्ट करें और मिलावट वाले आटे से खुद भी बचें और अपने बच्चों को भी बचाएं। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा।
नाज़रीन, ये टिप मेरी बहुत ही यूनिक है, ऐसी टिप आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। नाज़रीन, आपने अक्सर देखा होगा कि जब हम कोकोनट घर में सेव करने के लिए लाते हैं तो ये बहुत जल्द काले पड़ जाते हैं, जो देखने में बहुत बुरे लगते हैं और फिर इनको खाने का भी दिल नहीं करता। आज मैं आपके साथ ऐसी ज़बरदस्त टिप शेयर करूंगी जिससे आपके नारियल बिल्कुल भी काले नहीं होंगे। तो इसके लिए मैंने ली है चने की दाल। चने की दाल आपने इतनी लेनी है कि इसमें नारियल छुप जाएं। तो इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे एक एयर टाइट जार, उसमें हम अपने नारियल को रखेंगे। फिर हम इसके ऊपर डालेंगे चने की दाल। ये ऐसी ज़बरदस्त टिप है जो आपके नारियल को ना तो काला होने देगी और ना ही इसमें कोई फंगस लगेगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने एयर टाइट जार में दाल डाल दी है। अब आप इसको बंद करके जहां पर मर्जी रखें, आपके नारियल काले होने से बच जाएंगे। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा।
आज मैं आपके साथ ऐसी ज़बरदस्त टिप शेयर करूंगी जिसको देखकर आप हैरान रह जाएंगे। तो इसके लिए हमें चाहिए दो अदद कॉइन, जिसको हम सिक्के भी कहते हैं। अब हम लेंगे एक वायर। वायर के अंदर बारीक बारीक से लोहे के तार होते हैं, उनमें से आपने एक तार निकाल लेना है। अब हम एक सिक्के के ऊपर इसको रखकर टेप लगाएंगे। सारी तार को आपने सिक्के के अंदर बिल्कुल भी नहीं करना। आपने इस तार को थोड़ा सा बाहर निकाल कर टेप लगानी है। जैसे मैं लगा रही हूँ, आपने भी वैसे ही तार को लगाना है ताकि ये अच्छी तरह से इस सिक्के के साथ चिपक जाए। तो ये देखें, हमने टेप लगा ली है। अब दूसरे सिक्के को रख कर फिर से टेप लगाएंगे और इनको आपस में जोड़ लेंगे। आपने इस टिप को ध्यान से देखना है ताकि आपको इसकी अच्छी तरह से समझ आ जाए। तो ये देखिए, हमने दोनों सिक्कों को आपस में जोड़ लिया है।
अब हम लेंगे एक सुई। सुई के सुराख में से हम इस तार को निकालेंगे। ये बहुत आसानी से इसमें निकल जाएगी। अब हम लेंगे एक धागा, उसको हम तार के सुराख से निकालेंगे और एक तरफ मोड़ देंगे। आपने भी बिल्कुल ऐसे ही करना है। अब हम सुई को बाहर निकालेंगे तो ये धागे में चली जाएगी। तो ये देखें कितनी आसानी से सुई में धागा चला गया है। आप भी इस तरह का सुई में धागा डालने वाला ऑर्गेनाइजर बनाकर रखें और ये उनको दें जिनको सुई में धागा डालने में मुश्किल पेश आती है। बस एक बार इसको बना कर रखें, ये आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा।